डूर्यश्टरेंट्स कि आजए पर अपन आज देखेंगे लुए है यह पड़ा था कि इस गुरूब के सारे मेंबर गाफ़ इस गुरूब दिखाते हैं जैसे ऑक्सिजेन के भी दो लट्रॉप हैं ऊजू और शीजन, विज सी सलफर भी नमबर ओर फो बनाता है जिनमें दो इंप्रोंदेंट फॉह में यलो रॉंबिक एड और मोनुख्लेसफर और मोनुख्लेस अधी इसलफर अल्फा सल्फर से बीटा सल्फर केसे बनता है अल्फा सल्फर जब टेंपरेचर 369 कल्विन से कम हो तब अल्फा सल्फर ज्यादा इस्टेबल होता है तो 369 कल्विन से जब टेंपरेचर कम होगा तो अल्फा सल्फर होगा और जब टेंपरेचर 369 से ज्यादा हो जाएगा तो वली इंटो बीटा शलुहर He client अब्गोश्वर की भात क्रें लिटा सलुफर की वीटा शॉलुहरण दा क्रें 369 Kelvin के temperature पर दोनो के दोनो forms simultaneously मिलते हैं, बोथ forms, alpha and beta forms are simultaneously present, then this temperature, that's why this temperature is also called, this temperature, 369 Kelvin, the temperature is also called transition temperature, because beyond this temperature, alpha silver convert into beta silver, अगर atomic structure की बात करें तो both alpha and beta sulfur both are polyatomic, polyatomic में इनकी structure S8 होती है, sulfur के 8 atom आपस में जूड़े रहते हैं, किस तरह से जूड़े रहते हैं यह देखिए, यह वाला structure है, यह आपका alpha sulfur का है, तो alpha sulfur में basically crown like structure होती है, crown आप देख रहे हों में पुट, crown like structure होती है, और beta sulfur की होती है, फिल alpha की बात करते हैं, crown like structure होती है, इसको puckered ring structure भी बोलते है, पकर्ड का मतलब होता है, wrinkle, यह रिंकल होती है, तो puckered ring like structure होती है, यहाँ पर sulfur के 8 atom है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 sulfur के atom ने इस तरह की structure बनाई है, इसलिए sulfur का melting point अपने देखा था है, अपने आपने देखा नहीं हो, तो मैं आपको बता दूँ, आप किरानी की दुकान पर जाएंगे और किसी को बोलेंगे, यह गंधक, हमें दे दीजिए गंधक तो डेट गंधक यह sulfur, इसके बाद आता है, बीटा sulfur की structure आप देख रहे हैं, चेयर-like होती है, चेयर-like shape होता है इसके art, और यहाँ पर mistake हुई मेर से, basically alpha और beta दोनों sulfur की structure crown-like ही होती है, कोई अलग से board नहीं होती है, क्योंकि आप यह देख रहे होंगे, 6 है, मैंने ज्यान नहीं दिया, इसमें S6 है, this is called cyclo-S6 sulfur, अलफा और beta दोनों की structure same है, फिर से बोल रहा हूँ, alpha और beta दोनों की structure crown-like structure होती है, जबकि आप जब इसको heat करते हैं, तो यह इं-disturb होती है, और higher temperature पर आपको cyclo-S6 sulfur मिल जा, this is another allotropic form, जैसे आपने बोला के number of allotropic forms होगे है, तो विससे ही, यह उसका cyclo-S6 allotropic form है, और cyclo-S यहां पर good rest है, यहां पर good rest है, तो इस तरह से यह एक chair foam नज़राता है, that's why it is called cyclo-Sulfur chair foam, several other modifications, भी दीखें, आप अपने को बहुत सारे modifications दीखें, जब आप temperature बढ़ाते जाते हैं, तो आपको 6 से लेके 20 तक के sulfur atom unite होते होगे होगे, जब temperature 1000 Kelvin के लगभग होता है, तब जो dominant species होती ही, वो होती है S2, diatomic sulfur, जो dominant species होती ही, वो है S2, which is diatomic sulfur, और S2 की खाशेत यह है, कि S2 oxygen की तरह ही paramagnetism होता है, जिसे अपने रहा था oxygen का unique behavior, behavior is paramagnetism, वैसा ही S2 भी paramagnetism शो करता है, तो यह हुँ ही sulfur और sulfur के allotrops के बारे में, superficial information, आईए आगे आते हैं, इसके compounds पर, sulfur dioxide पर, तो next है अपना sulfur dioxide, तो sulfur dioxide आप बुक में पढ़ना, जो पढ़ने वाली information में, रीड कर दे रहा हूँ, sulfur dioxide is formed together with a little 6-8% sulfur dioxide when sulfur is burnt in the presence of oxygen, जब आप sulfur को oxygen की बनाते हैं, तो sulfur dioxide बनता है, पर 7 में sulfur trioxide भी मिलती, 6-8% concentration, sulfur trioxide की भी होती है, लेवरेट्री में इसको sulfide, और sulfide की reaction जब dilute sulfuric acid से कराते हैं, तब आपको A2 gas मिलती है, और industrial इसको बनाने के लिए, इसको बनाने के लिए, इसको बनाने के लिए, इसको sulfur dioxide की जब रोस्टिंग करते हैं, तब आपको sulfur dioxide मिलती है, इसको बनाने के लिए काम मिला सकते हैं, इसको बनाने के लिए काम मिला सकते हैं, या फिर इस sulfur dioxide का further oxidation कराते हैं, पाने के लिए प्रोसेस होती है, उसमें, और sulfur dioxide के further oxidation कराते हैं, sulfur trioxide मिलती है, और sulfur trioxide को आप पानी में डिजूल करते हैं तो आपको मिलता sulfuric acid, तो basically industrial sulfur dioxide या by-product sulfur dioxide of industrial metallurgical industry is the main source of sulfuric acid, या main raw material for the synthesis of sulfuric acid, या आप देख सकते हैं उसमें लिखा है, यह जो gas निकलती है metallurgical industry में इसको dry किया जाता है और liquefied करके pressure, steel वाले cylinder में under pressure fill कर दिया जाता है, प्रोपर्टी इसकी sulphate dioxide is a colorless gas with pungent order, इसकी colorless gas है, इसकी order case ही है, पंजंट है, and is highly soluble in water, यह water में बहुत ज्यादा soluble है, इसके बाद it liquefieds at room temperature under pressure of 2 atmosphere and boils at 263 Kelvin, इस अब आप देख सकते हैं, पानी की dissolve करने के बाद जो reaction दिखती है आप, यहाँ पर आपन देख सकते हैं, पाना वाटर में डिजोल करते हैं, sulfuric acid बनता है, फिर sulfurous acid बनता है, और sulfurous acid ionize होता है, that's why solution of sulfur dioxide is acidic solution, यह sodium hydroxide solution के साथ readily react करती है, sodium sulfide बनाती है, यहाँ पर जो sulfur dioxide की reaction है, basically carbon dioxide से resemblance दिखाती है, यह से reaction carbon dioxide और sulfur dioxide दोनों की एक जिस होती है, अब जैसे आपने याद होगा carbon dioxide की identification की वो क्या थी, कि यह lime water को milky कर देती है, वो lime water को क्या कर देती है, milky, because lime water वहाँ पर calcium hydroxide था, तो वहाँ पर calcium hydroxide milky होता है, because of the formation of calcium carbonate, carbonate, CaCO3, वहाँ पर calcium carbonate के formation से lime water में इसकी होता है, और जब आप excess of CO2 pass करते हैं, तो that lime water और lime color of that solution gets disappear and it gets decolorized, तो जो carbonate बने थे calcium carbonate, वो excess of CO2 pass करने पर bicarbonate में convert हो जाते है, बाज में फिर reaction लिख देता हूँ आपके सामने, तो excess of CO2, जैसे आपने CO2 lime water में pass की, तो यह बनता है calcium carbonate, CaCO3, और इसी COCO3 पर आपने जब excess of CO2 pass की, तो आइए बन गया calcium का bicarbonate, तो यहाँ पर similar behavior, यह कि यह reaction जो अपनी carbon dioxide यह sodium hydroxide के सांथ इखाती है, तो sodium hydroxide के case में भी जब आप reaction कराते है, carbon dioxide के तो sodium carbonate बनता है, और फिर excess of CO2 pass कारने पर sodium carbonate के सांथ हो जाता है, sodium hydroxide के सांथ होती है, कि पहले ही sodium sulfide बनता है, sulfide, PHI-T, sodium sulfide बनता है, और फिर sodium sulfide पर excess of isotope case पास करते हैं, तो sodium sulfide कर्वंट हो जाता है, sodium bisulfide यह sodium hydrogen sulfide यह है, तो this behavior is similar to the SOT, alkali के reaction इसके reaction सिर्फ बिलकुल सिमिलर है, carbon dioxide के जैसी, sulfur dioxide reacts with chlorine in the presence of charcoal, charcoal इसके catalyst का काम करता है, तो यह chlorine से reaction करती है, है, chlorine से reaction करती है, और sulfur chloride बनती है, SO2Cl2 sulfur chloride chloride बनती है, और यह sulfur dioxide oxygen इसको oxidize कर सकती है, इन दी presence of V2O5 और किसमे convert के जासकता है इसको, sulfur dioxide, this is the chain reaction, or key reaction, main reaction or key reaction of contact process, यह sulfuric acid बनाने की contact process है, यह यह देखेंगा भी इन एक्स दूसमे, Moist sulfur dioxide behaves as a reducing agent, for example, it converts iron 3 ions into iron 2, reduce कर देती, Fe3 plus को Fe2 में, और यह acidic potassium permagnate के solution को decolorize करती है, that indicates that potassium permagnate is oxidizing something, that is potassium permagnate is reducing itself, यह potassium permagnate के solution के decolorize वाली टेस्ट है, वो sulfur dioxide के identification purpose से use की जाती है, अगर कई gas जो दे रहे हैं वो sulfur dioxide है यह नहीं, तो अगर आप उसको potassium permagnate के solution में पास करेंगे, और अगर solution D कल रहा है जो जाता है, इसका मतलब वो जो gas है, वो sulfur dioxide है, हो सकती है, इसकी जो structure की बात करें, तो यह ठीक ozon जी होती है, और यह ozon जेसा ही दो resonance forms का canonical hybrid है, यह इस तरह की structure होती है, इसमें angular इसका shape होता है like water or like ozone, और इसके usage देंके, sulfur dioxide is used in refining petroleum and sugar industries, bleaching wool and silk, as an anti-chlor, anti-chlor chlorine के साथ reaction करके, anti-chlor मतलब वो सब्सक्षन जो chlorine को ठीकाने लगाता है, किसी reaction में निकलने वाली chlorine को, तो वहां पर भी anti-chlor जैसा use होता है, disinfectant and preservative, sulfuric acid, sulfuric acid, sodium hydrogen sulfide and calcium hydrogen sulfide, इन सबको बनाने के लिए, sulfur dioxide का use किया जाता है, liquid SO2 is used as a solvent to dissolve the number of organic and inorganic chemicals, liquid SO2 जो है बहुत सारे कामों में solvent जैसे use किया जाता है, laboratories में, आगे आते हैं, oxo acids of sulfur, यह important topic के oxo acids of sulfur, so next काते है, oxo acids of sulfur, sulfur form number of oxo acids, oxo acids मैं आपको फिर से पता दूँ, oxo acids वह acid है, जिन में hydrogen oxygen से जुड़ा रहता है, और because sulfur की बात करें, sulfur के oxo acids है, जो OH के बात करें, OH sulfur से जुड़ा है, पहला oxo acid is sulfurous acid, which is S2SO3, दूसरा है sulfuric acid, which is S2SO4, this is also called orthosulphuric acid, तीसरा है आपका olium, which is also called pyrosulphuric acid, pyro मतलब आपको वालू में जब आप pyrosulphuric acid को जब आप heat करेंगे हैं, तो sulfuric acid के 2 molecule आपस में unit होंगें, और एक water का molecule करेंगें, और आपको मिलेगा pyrosulphuric acid, उसके बाद जो एक और एक paroxodized sulfuric acid, तो इनकी structure देखते हैं, सभी में sulfur SP3 hybridized है, यहाँ पर SP3 LP1 है, तो इसका shape parameter type का है, sulfurous acid का, क्योंकि एक loan-pairing vertices परकी गई है, sulfuric acid tetrahedral होता है, sulfur मतलब SP3 hybridized होता है, tetrahedral नहीं बुल सकते हैं, sulfur के आसपास तो geomotri tetrahedral होता है, यहाँ पर ऑक्सिजन यह भी SP3 hybridized होता है, तो यहाँ पर sulfurous acid और sulfuric acid दोनो, di basic acid होता है, दोनो के दोनो आपको 2 proton देगी, और उसके बाद यहाँ पर oleum को आप यहाँ पायो sulfuric acid को देख रहेंगे, यह भी एक di basic acid है, और paroxodisulfuric acid में क्या होता है, paroxodisulfuric acid में तो paroxide bond होता है, यह जो bond दिख रहा है, यह basically paroxide bond है, that's why it is called paroxodisulfuric acid, यहाँ पर structure देखेंगे, यह एक acid sulfuric acid और दूसरा sulfuric acid के molecule आपस में unite हुए with the liberation of water molecule, तो यह कब होता है जब आप sulfuric acid को heat करते हैं, तब आपको यह मिलता है, pyrosulfuric acid, तो सभी में sulfur sp3 hybridized है, oxygen state की बात करने तो सिर्फ इसमें plus 4 होती ही, बागी सब में plus 6, plus 6 है, sulfur आपकी oxidation state, यहाँ पर यहाँ लगता है कि plus 7 है, जब जब की plus 7 sulfur दिखाई नहीं सकता, उसके पास इतने electronic valence shell, तो यह इसका कारण यह है, कि oxygen state इसकी plus 7 होगी, यह होती नहीं होती है, यह होती है, इसके बाद आगे आते हैं, अपन sulfuric acid पे, तो sulfuric acid बहुत important industrial chemical है, यह contact process से बनाया जाता है, दो process होती है, एक late chamber process और एक contact process जिसमें, आजकल जो popular method बनाने की वह होती है, contact process, तो आइए देखते हैं, contact process में होता गया है, मैंने फिक्चर अप sulfuric acid through contact process में, तीन state की state है, वह है burning of sulfur, पहले sulfur को burn किया जाता है, हिंदी presence of oxygen, sulfur burn होता है, sulfur से मिलता है, आपको burn होने कवाल sulfur dioxide या, sulfide ore को roast किया जाता है, सेकर्ड केस में, iso2 को further oxidize किया जाता है, catalytic chamber V2O5, vanadip endoxide होता है, वह sulfur dioxide को oxygen करा के, sulfur dioxide में गनमण करता है, इस reaction का thermodynamic साब देखें, तो यह reaction काफी exothermic reaction है, इसमें heat liberate होती है, heat liberate होती है, मतबकर आपको ज्यादा से ज्यादा sulfur dioxide बनाना है, तो आपको, तो आपको temperature लो करना पड़ेगा, तो temperature इसका लगभभ होता है, 720 Kelvin तक, प्रिशर की बात करें, तो वाल्यूम इस reaction में, forward direction में घट रहा है, प्रिशर आपको, वहाँ पर पढ़ा हुआ रहना पड़ेगा, थर्ड इस्टेप में, absorption of SO3 H2SO4, तो उससे, आपको मिल जाता है, H2H2O7O, इसका schematic हम next lecture में देखेंगे, Thank you.